श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय।
जय साई राम। नमस्ते दोस्तों, Samata Audio में आपको फिर से स्वागत करते हुए मैं समर रॉय, Samata Audio के इंजीनियर, आपके सामने फिर से एक बार हाजिर हो गया हूँ। आज का हमारा जो टॉपिक्स है, ये टॉपिक्स है इस प्रकार कि एक वोकल ट्रैक को आप वेव्स का कोई भी 2 या 3 plugins देके कैसे उसको ट्यून अप करेंगे और बहुत इजी से। लेकिन देखने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ऑब्वियसली हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपका जो कमेंट्स है उसका रिप्लाई दिया नहीं जाएगा। आज का जो वीडियोज़ है, इस वीडियो में हम एक ट्रैक को लेके कुछ काम करेंगे जिसमें बहुत सारे ड्रम्स ट्रैक है और उसके साथ गिटार ट्रैक्स है, बास लाइन है, इलेक्ट्रिक पियानो है मतलब ईपी है और साइड वोकल्स है। तो ये ट्रैक आपको मिल सकता है, आप घर में आप प्रैक्टिस करने के लिए हमारा जो बोला हुआ जो सिस्टम है उसको प्रैक्टिस करने के लिए आपको ये ट्रैक मिल सकता है। लेकिन जब तक आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक आपका कोई रिक्वेस्ट हम रख नहीं सकते, कोई सवाल का जवाब हम दे नहीं सकते। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और आपको अगर एक ट्रैक चाहिए तो ज़रूर सब्सक्राइब करने के बाद हमको रिक्वेस्ट कीजिए, हम ऑब्वियसली आपका ईमेल एड्रेस पे ये ट्रैक आपको भेज देंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज का एपिसोड।
आज का जो टॉपिक हमने शुरू करने जा रहे हैं इसमें है कि वोकल ट्रैक को कैसे अपना म्यूज़िक ट्रैक के साथ आप एडजस्ट करेंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो वोकल ट्रैक यहाँ पे है, हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे एक है, ये वाला है मेन वोकल ट्रैक और ये है साइड वोकल्स, जैसे ये वाला और ये वाला है साइड वोकल्स। बाकी सब जो है यहाँ से लेके अप टू यहाँ तक यह जो है ये है आपका म्यूज़िक ट्रैक्स। इसमें क्या है, इसमें आपको देखने को मिलेगा कि ये जो वोकल ट्रैक्स में बहुत सारे ड्रम्स है, ड्रम्स किक है, स्नेयर्स है, साइड्स है, टॉप है और साइड ड्रम का बहुत सारे ट्रैक्स इसमें है और गिटार ट्रैक्स है, दो गिटार ट्रैक्स है, एक बास लाइन है और इलेक्ट्रिक कीबोर्ड मतलब की सेक्शन जिसे बोलते हैं, की सेक्शन एक है। बाकी जो है ये है आपका side vocal, side vocal 2 and the main vocal. आज मैं जो इसमें यूज़ करने जा रहा हूँ इसमें रहेगा वेव्स का दो plugins, आपको मिलेगा Scheps 73, दूसरा dbx 160। ये Scheps 73 जो है ये है EQ, तो ये अब हमारा जो है मोनो चैनल सिंगर का vocal channel, lead vocal channel. इसमें हम पहले Scheps का 73 Scheps 73 mono channel यहाँ पे एक्सेस करेंगे और इसमें हम इसको सुनते हुए टोन बनाएंगे। लेकिन आपको पहले देखना है कि ये ड्राई जैसा, जब ये ड्राई था तो कैसा था सुनने को, आप एक बार देख लीजिए, फिर उसमें हम लोग काम करेंगे। चलिए सुनते हैं।
Oh, beautiful lady, baby, meet me, baby. Hearing from a mirror, but that her dukes are not the daisies and her shape and size.
तो इसमें जो ट्रैक्स चल रहा है इसको पहले से हम लोगों ने Scheps 73 और dbx 160 जो कंप्रेसर है इसके ज़रिए टोन बना के हम पहले से एक टेंटेटिव बैलेंस करके रखे हैं और उसका पैनिंग भी इसी तरह से हम लोगों ने किया है। आज का टॉपिक जो है मेन वोकल को इक्विप करने का और उसको कंप्रेसिंग करने का, ताकि इसका जितने सारे बैकिंग्स जो है, मतलब बैकिंग ट्रैक्स जो है इसमें वो सुनने को अच्छा लगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पे Scheps 73 plugins लगाया है, उसको मैं बाईपास उठाता हूँ और ये आपको मिल जाएगा वेव्स का प्लगइन्स बंडल में। इसमें क्या क्या रहता है देखिए, प्रीएम्प रहता है, हाई फ्रीक्वेंसी का बटन रहता है, ये गेन बटन है और है ये मिड फ्रीक्वेंसी का बटन। लेकिन इसमें दो बटन्स हैं, एक है फ्रीक्वेंसी क्यू और है ये है फ्रीक्वेंसी गेन। दूसरा जो है लो फ्रीक्वेंसी, इसमें आपको मिलेगा लो फ्रीक्वेंसी गेन ये वाला, और नीचे जो है यह है लो फ्रीक्वेंसी क्यू, और सबसे नीचे जो है हाई पास फिल्टर। आपको पता ही होगा कि हाई पास फिल्टर बेसिकली क्या करता है, हाई को छोड़ता है, लो को सप्रेस कर देता है। वोकल में जब आप इसमें जब इक्यू करेंगे, ऑब्वियसली वोकल में एक्सट्रीम लो साउंड जो है उसको हम काट करेंगे तकरीबन 160 हर्ट्ज तक। तो 160 हर्ट्ज तक हमने इसको लो कट किया। वोकल ट्रैक में 160 हर्ट्ज के नीचे जितने सारे फ्रिक्वेंसीज हैं वो सप्रेस हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा, जो बूमिंग नॉइज़ या बूमिंग नॉइज़ जो आता है ये नॉइज़ कट हो जाएगा। तो हम इसको ऐसे रखते हैं और इसके नीचे देखिए फेज़, फेज़ को मतलब जैसे कि प्लस माइनस, मतलब नेगेटिव पॉजिटिव। माइक का अगर पोलरिटी आप चेंज करना चाहते हैं तो फेज़ को चेंज करने से आप पोलरिटी कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली ये फेज़ चेंज करना ठीक नहीं होगा। जब आपका फेस चेंज चाहिए, मतलब जब आप दो माइक्रोफोन्स एक ही मॉडल का दो माइक्रोफोन्स यूज़ करेंगे, वो भी क्रॉस मॉडल में, मतलब एक्स एक्सिस में अगर यूज़ करेंगे तभी आपको किसी एक माइक का फेस चेंज करना पड़ता है, नहीं तो सेंटर वॉइस कैंसिल हो जाता है। इसको लेकर मैं बाद में एक दिन आपसे बात करूंगा, लेकिन अभी इसको जानकर रखिए कि फेस बटन है, लेकिन इसमें आपका खास कोई काम अभी नहीं है। अभी क्या है, अभी लो फ्रीक्वेंसी हमने कट किया और इसके साथ साथ जो वोकल में जो लो फ्रीक्वेंसी है उसको हम थोड़ा सा बूस्ट करेंगे। 2.1 dB boost किया और उसका जो फ्रीक्वेंसी जो क्यू है उसको हम थोड़ा सा कम कर दिया, 60 हर्ट्ज में रखें, जबकि यहाँ पे ऑलरेडी आपका 160 हर्ट्ज से लो कट हो रहा है। और उसके साथ साथ हाई को भी थोड़ा सा बूस्ट करता हूँ, 2.8 dB ऐसा रहेगा, ठीक रहेगा। और इसके ऊपर देखिए प्रीएम्प सेक्शन है और एक ड्राइव सेक्शन है। तो प्रीएम्प को ऑन रखते हुए, क्योंकि ये जब ऑन है तो प्रीएम्प आपको ऐसा ही दिखेगा, तो उसमें क्या होगा, प्रीएम्प थोड़ा सा बढ़ा के रखेंगे तो उसमें आपको टोन मिलेगा, कुछ खास तौर पे कुछ अच्छा टोन मिलेगा। तो हम लोगों ने प्रीएम्प को इस तरह से रखा है और इसका जो हाई फ्रिक्वेंसी है 2.8 dB हमने बूस्ट किया है। इसका कोई फ्रीक्वेंसी क्यों नहीं होता है, आपको पहले ही बताया मैंने। और मिड फ्रीक्वेंसी जो है, मिड फ्रीक्वेंसी में देखिएगा इसका जो फ्रीक्वेंसी क्यू है थोड़ा सा 0.7 इसको माइनस किया है और मिड फ्रीक्वेंसी 1.9 मैंने बढ़ाया। लेकिन मैं इसको बिना सुने कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को वॉइस का टेक्सचर पहले से ही पता है, इसीलिए मैं इसको कर पा रहा हूँ। लेकिन आप जब करेंगे वोकल को अलग से सुनते हुए करेंगे, जैसे वोकल सोलो कर दिया और उसमें आप इसको टोन कर सकते हैं। देखिए पहले कैसा था, पहले वोकल को सिलेक्ट करते हैं फिर वोकल को प्ले करते हैं। सुनिए,
Oh, beautiful lady, Maybelline baby,
इसमें देखिएगा थोड़ा सा वोकल ट्रैक में कुछ लीकेज है।
hearing from a mirror but that her dukes are not the daisies and her shape and size
ये actually headphone leakage नहीं है, ये दूसरा रूम से आया हुआ sound जो है, ये साउंड बहुत लाउड था, थोड़ा सा साउंड घुस गया उसमें क्योंकि एकॉस्टिक instrument है सब।
don't need advice, no. She
तो एकॉस्टिक इंस्ट्रूमेंट होने के नाते सबका साउंड सभी माइक में थोड़ा बहुत चले गए हैं। एक बार सुन के देखिए,
oh, beautiful lady,
ये था पहले का साउंड, अभी bypass मैं उठा रहा हूँ
Maybelline baby, hearing from a mirror that her dukes are not the daisies and her shape and size
तो वोकल थोड़ा सा crunchy हो गया। देखिए थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी चाहिए, थोड़ा सा मिड फ्रीक्वेंसी हम इसको बढ़ा रहा हूँ, 2.3 dB किया और इसका जो high frequency है 2.8 से लेकर थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ,
don't need advice, no. She paints up that face to make sure those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news around the neck.
3.7 dB। अभी इसमें जो आपको मीटर है जो मैंने किया, इसका इनमिक्स वॉल्यूम देखिए, देखिए
Oh, Lady. Maybe
तो मैं चाहता हूँ थोड़ा सा इनमिक्स वॉल्यूम थोड़ा सा भरा के रखूँ। देखिए,
oh, beautiful lady. Maybe lean, baby.
और आउट मिक्स में हम जाके देखेंगे, इसका भी थोड़ा सा इतना तक आ रहा है, तो थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो अच्छा प्रेजेंस मिलेगा हमको।
Hearing from a mirror that her dukes are not the daisies. And
थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो इसका प्रेजेंस अच्छा मिलेगा, इसलिए मैं इसको 1.6 dB तक बूस्ट किया हूँ फेडर लेवल को।
oh, beautiful lady. Maybe lean, baby. Hearing from a mirror,
तो जब Scheps 73 का काम हो गया है, अभी हम लोग कहाँ पे जाएंगे? अभी हम लोग जाएंगे यहाँ पे dbx 160 बोल के एक प्लगइन्स है, डायनामिक्स dbx 160। देखिए dbx 160 ये है आपका डायनामिक्स। तो इसमें क्या करेंगे, इसका काम है कंप्रेसिंग करना और लिमिटिंग करना। इसे कहते हैं dbx 160 compressor and limiter. इसका जो बटन्स है ये है थ्रेशोल्ड बटन, इसको आप थ्रेशोल्ड बटन कह सकते हैं, और यह है कंप्रेसिंग बटन, और यह है आउटपुट गेन। तो अभी ये तीन बटन से हमको क्या काम करना है देख लीजिए। इसका जो इनपुट लेवल है, इनपुट लेवल पहले चेक कर लीजिए कि इनपुट लेवल कितना दे रहा है। इसको इनपुट लेवल चेक करने के लिए आपको यहाँ पे बटन दबाना पड़ेगा और इसको प्ले करना पड़ेगा। देख लीजिए एक बार,
those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news around the neck.
इसका इनपुट लेवल मिल गया आपको। output level क्या है, ये है, और गेन रिडक्शन कितना है,
Don't it up, disrespect.
इतना सा है। लेकिन फिर भी आपको लगेगा कि हाँ साउंड थोड़ा सा ठीक ठाक नहीं है क्योंकि दबा हुआ लग रहा है। तो इसके लिए थ्रेशोल्ड लेवल जो है, थ्रेशोल्ड लेवल को आपको पहले सेट करना पड़ेगा। तो देखिए ये जो अब मैं कर रहा हूँ, ये थ्रेशोल्ड लेवल थोड़ा सा हार्ड हो रहा है। इसमें क्या होगा देखिए,
Those blemishes hide.
मतलब ज़्यादा threshold हो रहा है।
Coffee and cigarettes, gallery news around the neck.
ये देखिए vocal track जो है, इसके वोकल में ज़्यादा Sound को कंप्रेसिंग कर रहा है ये।
Don't it up, disrespect.
तो हम लोग क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, इसको तो इतना थ्रेशोल्ड लेवल हमको नहीं चाहिए। मतलब गेन रिडक्शन अगर इतना ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली सिंगर का जो वोकल जो टोन है या वोकल का जो ट्रैक है वो दबा हुआ लगेगा। तो इसको थोड़ा सा फ्री करते हैं।
Those blemishes hide.
चलिए
Coffee and Cigarettes, gallery news.
तो इतना सा फ्री किया। अभी देखिए वहाँ पे दो बटन्स है, जो थ्रेशोल्ड लेवल जा रहा है सिग्नल उसको बोलते हैं अबव सिग्नल, और बिलो सिग्नल जो है येलो। तो अबव सिग्नल भी बहुत देर तक जाना नहीं चाहिए, ऑब्वियसली थोड़ा बहुत जाएगा लेकिन उतना नहीं जाएगा जितना मतलब पूरा हमेशा लाल बत्ती जले रहे। तो हमेशा लाल बत्ती जले रहे ऐसा भी नहीं होना चाहिए। इसलिए कंप्रेसिंग लेवल जो है इसको हम रखेंगे 1.4 या 1.5 कंप्रेसिंग लेवल जो है। और थ्रेशोल्ड लेवल को थोड़ा सा हम बढ़ा के देखेंगे क्या आता है। मैक्सिमम ये आपको 230 के आसपास, 239 या 240, 54 भी चलेगा। देखिए
Those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news.
आप देख रहे हैं यहाँ पे कभी येलो कभी रेड जल रहा है, लेकिन बहुत बहुत फ्लैक्चुएट कर रही है। थ्रेशोल्ड लेवल को इतना रखा और इसका गेन रिडक्शन जो सिग्नल दिखा रहा है वो भी बहुत कम है ना। मीटर में भी देख रहे हैं हम लोग गेन रिडक्शन जो हो रहा है यहाँ पे, देख लीजिए एक बार।
Those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news around the neck. Don't it up with disrespect.
तो ये जो जा रहा है इसको एक काम करते हैं, अभी इसका तो कुछ गेन रिडक्शन हो रहा है, इसके मतलब का इनपुट लेवल से थोड़ा सा गेन कम हो रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, ये जो आउटपुट गेन जो है इसको थोड़ा सा आउटपुट गेन इसको क्लिक करेंगे क्योंकि हमको आउटपुट मीटर मिले, और गेन को हम बढ़ाएंगे, तकरीबन 0 dB के आसपास रहना चाहिए। चलिए
Those blemishes hide.
-10 के आसपास घूम रहा है तो थोड़ा बहुत बढ़ा लेते हैं।
Coffee and cigarettes, gallery news around the neck. Don't it up with disrespect, disrespect, disrespect. Popping pills and posting pics.
4 dB हमने बूस्ट किया है आउटपुट गेन को, तब जाके वो एक मतलब अच्छा साउंड दे रहा है। लेकिन आप इस पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे जो लाइट है ये लाइट रेड ना हो जाए। ये रेड होने का मतलब डिस्टॉर्ट हो रहा है, आपका साउंड जो आउटपुट दे रहे हो वो ओवर डिस्टॉर्ट हो रहा है। डिस्टॉर्ट होने का मतलब क्या, साउंड ख़राब हो रहा है। तो ये साउंड ख़राब नहीं होना चाहिए। ओवर 0 dB अगर हो जाएगा तो साउंड ख़राब हो जाएगा ऑब्वियसली, डिजिटल मीडिया में आपको पता है। तो इसीलिए आप इसका गेन रिडक्शन एक बार देख लीजिए और आउटपुट लेवल भी देख लीजिएगा। इनपुट लेवल हम लोगों ने देख लिया है, इनपुट लेवल कितना मिल रहा है,
Those blemishes hide.
ठीक है। अभी आउटपुट लेवल देखेंगे। अभी देखिए आउटपुट लेवल माइनस में खड़ा हुआ है। अब इसका 0 तक जाना चाहिए, 0 को टच कर रहा है,
Those blemishes hide. Coffee And the cigarette.
इसके साथ साथ गेन रिडक्शन भी देख लेंगे। जब गेन रिडक्शन में हम क्लिक करेंगे तो ये हमेशा 0 dB में रहेगा काटा। इसका नीचे आना चाहिए, थोड़ा बहुत नीचे आना चाहिए, लेकिन फ्लैक्चुएट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि थोड़ा एकदम दबा के ही रखे। इसमें क्या होगा, साउंड दबा हुआ रहेगा, लेकिन 0 में रहेगा तो थोड़ा बहुत नीचे आपको जब ये उस अपर ऑक्टेव में जाता है, मतलब जब उसका SPL ज़्यादा हो जाता है तो उसी SPL का मतलब जब भी उसका साउंड ज़्यादा हो जाता है तो गेन रिडक्शन उसको रिड्यूस करता है। किसके ज़रिए? कंप्रेसर और थ्रेशोल्ड के ज़रिए। इसके साथ इनबिल्ट जो रेशियो है, रेशियो वगैरह सब कुछ इसके साथ ही है। और नीचे देखिए इसका input level, mix level and noise level. Analogue field में अगर थोड़ा सा नॉइज़ अगर चाहिए आपको तो थोड़ा सा आप नॉइज़ दे सकते हैं। देखिए मैं इसको बढ़ा रहा हूँ तो एक हिसिंग नॉइज़ आ रहा है, देखिए एक हिस जैसा नॉइज़ आ रहा है, सुन के देखिए गौर से। तो इतना नॉइज़ हमको नहीं चाहिए, हम नॉइज़ थोड़ा सा कम रखेंगे या नहीं रखेंगे। अगर मिक्स लेवल हमको 100% रखना है, क्योंकि जो कंप्रेसिंग हो रहा है यहाँ पे उसका जो इफेक्ट हमको मिल रहा है वो 100% मिलना चाहिए। और इनपुट लेवल अगर आपको ज़्यादा लगे कि इनपुट पहले से ज़्यादा है तो उसको आप कम कर सकते हैं इसमें से, देखिए
Those blemishes hide. Coffee and the cigarettes, gallery noose around the neck.
ठीक है, ये आप कम कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट इसको 0 में रखिए।
Don't it up, disrespect, disrespect.
तो इस तरह से आप कंप्रेसर एंड EQ, जैसे कि होता है कंप्रेसर में dbx 160, उसके साथ साथ ऊपर में है Scheps 73, ये EQ and compressor दोनों को लगा के आप इसको टोन कर लिया। अभी इसके साथ आपको क्या देना पड़ेगा, थोड़ा रिवर्ब देना पड़ेगा। तो रिवर्ब देके देखिए, यहाँ पे बास में जाके यहाँ पे रिवर्ब दे दीजिए। ये रिवर्ब सेंड लेवल आ गया आपके सामने। और ये देखिए वॉक्स रिवर्ब चैनल, इसके ज़रिए हम इसको रिवर्ब दे रहे हैं। इसमें हमने क्या लिया है, एक लिया है ट्रू वर्ब, ये वेव्स का आता है, और उसके बिल्कुल नीचे लिया है एआर रिवर्ब जो ProTools के साथ आता है। ये दोनों रिवर्ब को लेते हुए हम इसको बनाया है। आप भी बना सकते हो, लेकिन आप जब उसको प्ले करोगे उसके अंदर कितना लेवल होना चाहिए इसका आपका आइडिया होना चाहिए। ज़्यादा भर भर के रिवर्ब देना भी ठीक नहीं है, भर भर के डिले देना भी ठीक नहीं है। चलिए सुनते हैं।
Those blemishes hide. Coffee and the cigarettes, gallery news around the neck. Don't it up, disrespect, disrespect, disrespect.
तो ये लगता है कि ठीक ठाक है। अभी हम कहाँ जाएंगे, अभी हम जाएंगे कि इसके बाद अगर डिले हम दिया जाए तो डिले भी हम देते हैं। इसके लिए अलग बॉक्स डिले रखा है। इसमें सिर्फ हम लोगों ने क्या लिया है, डायनामिक डिले जो एआर का साथ, मतलब एआर कंपनी का है डायनामिक डिले, ये ProTools के साथ आता है, इसको हमने यूज़ किया। अभी यहाँ पे बास देंगे डिले, डिले का जो बास है ये है डिले का बास, इसका पेन भी आ गया। आप देखते हैं कितना डिले चाहिए उसमें।
Those blemishes hide.
Coffee and cigarettes, gallery news around the neck.
इतना ही रहेगा तो ठीक है। अभी पूरा ट्रैक के साथ चलाएंगे, सिर्फ ये जो आपका साइड वोकल जो है इसको नहीं चलाएंगे अभी, इसको म्यूट करेंगे और बाकी ट्रैक को चलाएंगे हम। सुनते रहिए।
Those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news around the neck. Don't it up, disrespect, disrespect, disrespect. Popping pills and posting
तो हम लोगों ने क्या किया, पहले तो ये इसको ट्रैक को टेंटेटिवली बैलेंस कर लिया, लेकिन आप जब करेंगे आपको पहले मेन वोकल को बैलेंस करना है, उनमें रिवर्ब डालना है, डिले डालना है। जितना मुनासिब समझे उतना ही रिवर्ब और डिले दीजिए ताकि गाना को सुनने को अच्छा लगना चाहिए। तो हमारा मतलब है गाना को सुनने को जब अच्छा लगेगा तो भी हम लोग उसको सेटिंग को छोड़ देंगे और उसके हिसाब से बाकी जो ट्रैक्स है ये सब ट्रैक्स को हम बैलेंस करेंगे। ऐसा नहीं कि पहले पीछे का बैंड जो है इसको हम बैलेंस करेंगे उसके बाद वोकल को बैलेंस करेंगे, ऐसा नहीं। पहले वोकल को बैलेंस करते हैं, उसके साथ साथ उसका ड्रम्स लाइन, उसका बास लाइन, उसका जो बॉडी लाइन जो है सबको बैलेंस करते हुए हम एक फाइनल प्रीमिक्स लेवल हम बनाएंगे। अभी हम क्या करेंगे, ये जो दोनों साइड वोकल है इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे, क्योंकि ये जो हमने आपको दिखाया इसको सीखने के बाद आप अगर चाहें इसी ट्रैक को लेते हुए आप इसमें ये जो खाली जो ट्रैक जो है, मतलब इसमें जो साइड वोकल है इसका भी टोन आप बना सकते हो, बना के आप इसका बैलेंस करके हमें भेज सकते हो। हम सुन के देखेंगे, हमको अगर ठीक ठाक लगता है तो ऑब्वियसली आपको मैं अप्रिशिएट करूँगा। तो फिलहाल अभी क्या करेंगे, इसको हम जो वोकल ट्रैक है इसको हम खोल देते हैं। टेंटेटिव एक लेवल रख के मैं इसको खोल दिया हूँ। अभी देखते हैं इसका सुनने को कैसे लगता है।
those blemishes hide. Coffee and cigarettes, gallery news around the neck. Don't it up, disrespect, disrespect, disrespect. Popping pills and posting.
आप एक चीज़ गौर किया कि मैं जैसे ये दो जो vocal track, side vocal tracks है इसको, लेकिन मैंने 61 पॉइंट लेफ्ट में टर्न किया और राइट में 61 पॉइंट पैन किया है, मतलब इसका नेगेटिव 61 पॉइंट पैन किया है, इसको राइट में पॉजिटिव 61 पॉइंट पैन किया है, ताकि जब आप सुनेंगे स्टूडियो में तो आपको सुनने को एक एम्बियंस जैसा लगेगा। और वोकल ट्रैक को मैंने हमेशा सेंटर में रखा है क्योंकि ये थंब रूल है, वोकल ट्रैक हमेशा सेंटर में रहता है। बास लाइन जो है, बास लाइन हमेशा सेंटर में रहता है और जो किक है वो किक हमने हमेशा सेंटर में रखा है, ठीक है। तो इसको आप सुनते हुए पहले आजमा लीजिए कि साउंड कैसा आ रहा है, फिर आप कोशिश कीजिए आपके वाला में अगर ऐसा साउंड आता है तो ठीक ठाक है, मतलब आप ठीक ठाक जा रहे हो। आपको अगर साउंड ट्रैक चाहिए या आपका ऑडियो ट्रैक आपको चाहिए, आप हमें ऑब्वियसली कमेंट बॉक्स में रिक्वेस्ट कीजिए, आपका ईमेल दीजिएगा, हम लोग आपको भेज देंगे ट्रैक्स। लेकिन आपको क्या मिलेगा, ये सब ऑडियो ट्रैक्स मिलेगा। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ऑडियो ट्रैक्स जो है, ये सब ऑडियो ट्रैक्स आपको मिलेगा, लेकिन आपको ये प्लगइन्स नहीं मिलेगा। प्लगइन सेटिंग्स हम लोग यहाँ से इरेज कर देंगे। आपको एक एक करके यहाँ पे प्लगइन्स बिठाना है और उसको टोन करना है। जितने सारे फेडर लेवल देख रहे हैं आप यहाँ पे सेटिंग्स जो है ये सब ज़ीरो में रहेगा। आप अगर ProTools में खोलना चाहते हैं तो इसको सब ज़ीरो में मिलेगा आपको। और आपके पास अगर ProTools नहीं है तो आप हमें रिक्वेस्ट करेंगे तो हम आपको ये वाला फाइल जो है इसको रॉ फाइल हम आपके पास भेज देंगे। लेकिन इसके लिए आपको हमारा सब्सक्राइबर होना ज़रूरी है। तो दोस्तों आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीक में अगला टॉपिक लेके। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। नमस्कार जी।
Raindrop, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.